हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। दिवाली पर हम सभी के घर में ये खीर प्रसाद के लिए आती ही है और हम कितना भी कम लेकर आए लेकिन थोड़ा ना थोड़ा ये बच ही जाता है और ये थोड़ा फीका होता है खाने में, इसलिए इसे कोई खाता भी नहीं है, ऐसे ही पड़ा रहता है और बाद में ये वेस्ट ही जाता है। तो आज इससे हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe बनाएंगे। यहाँ पर एक पैन में मैंने एक चम्मच तेल डालकर इसे अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़ी सी हरी मिर्च और इसे हम थोड़ा सा गुलाबी होने तक भून लेंगे। ये recipe बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है और वेस्ट करने से तो अच्छा है कि हम इसे इस तरीके से बनाकर खा लें जो टेस्टी भी हो और वेस्ट भी ना हो हमारा सामान। तो यहाँ पर प्याज देखिए हमारा थोड़ा सा भुन गया है, तो इसी के साथ यहाँ ऐड किया है मैंने थोड़े से कढ़ी पत्ते। कढ़ी पत्ते का भी फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है और शाम को चाय के साथ आप इसे बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगा आपको। और ये देखिए यहाँ पर मैंने कट किया हुआ है थोड़ी सी शिमला मिर्च और साथ ही थोड़ा सा टमाटर कट किया हुआ है। आप चाहे तो इसमें गाजर मटर भी डाल सकते हैं, इससे भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसे हमें हल्का सा भून लेना है बस एक से दो मिनट के लिए। और यहाँ पर सब्जियाँ हमारी थोड़ी सी भुन गई है, तो यहाँ पर मैंने ऐड किया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला और साथ ही ऐड किया है स्वाद अनुसार नमक। आप चाहे तो यहाँ पर ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इन सभी मसालों के साथ इसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके इसे थोड़ी देर के लिए हमें भून लेना है। अभी दिवाली दो दिन पहले ही बीती है तो ये खीर सभी के घर में पड़े होंगे, तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी। और इस तरीके से पूरी फैमिली जो खीर बची हुई है वो वेस्ट भी नहीं होगी और सबके लिए एक अच्छा टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर मैंने ऐड किया है थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली। अगर आपके पास मूंगफली कच्ची है, भुनी हुई नहीं है, तो आप उसे पहले से भून सकते हैं, क्योंकि मेरे पास ये भुनी हुई रखी थी तो मैंने इसे ही ऐड कर दिया है। और अब इसमें हमारे जो खीर है वो डालेंगे और इसे डालकर थोड़ा सा हम इसे भून लेंगे, क्योंकि खीर पड़े पड़े सोगी हो जाती है। तो आप इन सब्जियों के साथ उसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लें ताकि खीर थोड़ी क्रिस्पी हो जाए। और इस तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए हमें खीर को दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। आप चाहे तो खीर को ड्राई रोस्ट करके इसे थोड़ा सा क्रिस्पी बनाकर इसके अंदर कच्चा प्याज, हरी मिर्च, चाट मसाला, काला नमक, सारी चीज़ों को मिक्स करके इसका वैसे भी चाट बना सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। लेकिन उस तरीके से बनाने से पहले आप खीर को ड्राई रोस्ट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये ना खीर पड़े पड़े थोड़ी सौगी हो जाती है तो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा अगर आप इसे बिना रोस्ट किए ही बनाएंगे तो। और ये देखिए यहाँ पर खीर को मैंने दो से तीन मिनट के लिए सब्जियों के साथ अच्छे से भून लिया है और ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी, आप इसे खीर की चाट कह सकते हैं, बनकर तैयार है। आप चाहे तो इस पर थोड़ी सी सेव भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
और चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अभी हम सभी के घर में ये खील ऐसे ही पड़े होंगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe ये बनकर तैयार हो गई हमारी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये recipe आपको कैसी लगी। खील इस पर वेस्ट भी नहीं हुआ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा नाश्ता बन गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.